हालो फ्रेंज मैं हूँ चरंजीत वैलकम टू माई यूट्यूब चानल नाच्रपैथि और स्वाथ दोस्तों आग मैं आपको काली जीरी के बारे में बताना चाहते हैं जिसे हम ब्लैक बिटर कुमिन सीट्स भी कहते हैं देखिए यह दोस्तों यह काला जीरा जो होता है शाज यह बहुत ही चोटे आकार में हैं देखिए कितनी चोटी है यह एक्टम चोटी सी यह लेकिन लाजवाब है इसमें बहुत सरे हेल्थ बेनिफिट्स है और यह थोड़ा सा कड़वा होता है टेस्ट में और इसका जो तासीर है यह गरम तरीके का है तोस्तों इसके जैसे मैंन इसके डाइबीटीस को ट्रीट करने के लिए बहुत ही बहतर है क्योंकि जिस जिसको डाइबीटीस है तो वह इसे अगर रोजाना लेंगे तो उनकी डाइबीटीस कंट्रोल में आएगी और जिनको नहीं है वह भी इसे प्रिकॉशनरी मैजर के इसाफ से ले सकते हैं कि आग इस ट्रीट्मेंट के लिए बहुत अच्छा काम करती है यह काली जीरी आपके Rough pressure को maintain करती है और आपके heart को भी प्रोटेक करती है और महिलाहों में मेंसुरेशन की मासिक धरब की जो प्रॉब्लम सहती उसे भी यह रेगुलेट करती है और अगर किसी तरीके की इचिंग है यह स्किन इरिटेशन है उसमें भी यह हेल्प करती है आपके स्किन को हेल्दी बनाती है देखें यह जो रेस्पिरेटरी डिसॉडर से जो भी श्वास अगर्स रिलेटेशन दिसॉडर है तक्लीफे हैं जैसे ब्रॉंकायटी से अस्तमा उन्हें भी यह ठीक करने में मदद करती है और जो चैंसर की प्रिवेंशन में यह बहुत अच्छा काम करती है जैसे कि कॉलन कैंसर है डाइजिस्टिव सिस्टम का कैंसर है ब्रेष्ट कैं औरल कैंसर लेकोमिया या ब्रेइन टूमर टाइब का है जो भी है दोस्तों यह बहुत ही उसके लिए अच्छा काम करती है इसके एंटिपाइटिक प्रॉपर्टीज जो काली जीरियस के एंटिपाइटिक प्रॉपर्टीज हैं क्योंकि यह इसको आप बैक्तिरियल नर्सिंग अपने बच्चों को दूद पिलाती है जैसे कि वह तो उनके दूद को बढ़ावा देती है उन्हें ब्रेस्ट मिल्क को स्टिमुलेट करती है ता जो आपके नवजाद शिशों का पेट भर सके तो इसके लिए दूद अगर कहीं को महिलाओं को दूद थीक से बन न मीमिकल फिर बहुत हैं इतनी असानी जाते नहीं एैं तो यह कीड़ें मारने के लिए मारने के वह पहुत हो गई हमारे हैर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा देखिए हैर ग्रोथ को प्रोमोट करती है आप हमेशा इसका सेवन करो तो आप देखोंगे आपके बाल लंबे घने सब हो गए है तो दोस्तों इसे आप खा सकते हैं असानी से कोई साइड अफेक्ट नहीं है दोस्तों लेक तासीर में पहले बता चुकी हूं वो गरम तासीर है तो गरपाथ होने का चांस बढ़ जाता है तो इसलिए बहतर ना सेवन करें इसका और जो लोग सेवन कर सकते हैं दोस्तों तो इसमें आपको बहुत असान तरीका है इसको खाली आपको एक चुटकी भर इतनी से आपको इसको मुँ में डालना है चबाने की भी आपको जुरुत नहीं है उसके ओपर एक ग्लास आप पानी पी लोगे और रात को आप खा के सो जोगे तो ठीक है इसके बाद आप कुछ सेवन ना करिएगा तो बहतर होगा अगर आप दिन में सेवन करना चाहते हैं तो कोशिश करी के थोड़ा खाली पेट सेवन करिए और कुछ समय तक इसके बाद इसके ओपर कुछ ना खाएं ता जो यह अच्छे से असर कर पाए और इतना ही आपको करना है रोजाना लीजिए तो आपको फाइदा दिखाए देगा दोस्तों यह डाइबिटीज के लिए वेट लॉस के लिए जैसे और मैंने बालों के लिए बताया यह तो बाखी तो फाइदे में आपको बता चुक्कियों लेकिन इनके लिए तो यह रामबान का काम करता है दोस्तों आप जरूर इसे अपनी जिन्गी में अपनाईए स्वस्त रहिए खुश रहिए और अगर आपको मेरा झाला कि निए जर चपको में आपको साथ लेकिन आपको बताया यह तो अलchnी को मेंता यह विए सी, लेकिन आपको बताया यह लेकिन आपको बताया जरूर शेंने और आपको अवह ए incr więcej पाやって में लिए वागर वेकिनों, क् यह भर दोबसे के लिए पाटां सभिए खुश यह